नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल, आपके ही यूट्यूब परिवार में। आप देखिए, आप हमेशा लहसुन के लिए बोलते हैं कि लहसुन के लिए रिपोर्ट नहीं देते, तो मैं आपको हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ कि मेरे पास अगर सही तरह की कोई रिपोर्ट होती है, अच्छी रिपोर्ट जो आपको खुशखबरी दे सके, अच्छी लगे आपको, उस तरह की रिपोर्ट जब भी होती है तो सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश आपको ज़रूर करता हूँ। जैसे आज मेरे पास अच्छी रिपोर्ट है, वीडियो पूरा देख लीजिएगा, पता चल जाएगा। उन, उस रिपोर्ट से जो है अपने को लगता है कि आने वाले समय के अंदर लहसुन में भी एक ज़बरदस्त तेज़ी और साथ में निर्यात के अंदर भी जो है ज़बरदस्त तेज़ी जो है अपने को देखने को मिल सकती है। तो वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। लगता हो वीडियो शेयर के लायक है तो अपने किसान भाइयों के साथ में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए, सबसे पहले अपने लहसुन के भाव बढ़ने के लिए, रेट बढ़ने के लिए सबसे पहले नाम आता है चाइना का, क्योंकि चाइना जो है पूरे विश्व का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर लहसुन का है, निर्यातक है। तो देखिए, उसकी अगर बात करते हैं तो उसका पुराना माल जो है मोटा मोटी स्टॉक ख़त्म होने के कगार के ऊपर है। ये समझ सकते हैं कि उसका माल जल्दी ही जो है निर्यात होना कम हो जाएगा कुछ कुछ समय के लिए। तो जब देखिए चाइना का माल जब निर्यात होना कम होगा, तो निश्चित बात है कि अब भारत का माल जो है निर्यात होना चालू हो जाएगा दूसरे देशों के अंदर। तो प्रेजेंट टाइम की खबर को लेते हैं और उसको अगर देखते हैं चाइनीज़ लहसुन को, तो निश्चित बात है अपने लहसुन के अंदर अपने को आगे तेज़ी देखने को इसके अंदर मिलती है। मतलब कि इसके अंदर हम लोग ये सोच सकते हैं कुछ समय अगर आप इंतज़ार करें, नो डाउट अभी भी तेज़ी के अंदर थोड़ा बहुत चल रहा है, तो उस तेज़ी का भी आप आनंद ज़रूर लीजिए, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार और कर लीजिए, क्योंकि चाइनीज़ लहसुन अगर जब कम होगा तो चाहे बांग्लादेश हो या फिर कोई दूसरे देश हो, निश्चित बात है कि अपना भारतीय लहसुन जो है निर्यात होना चालू हो जाएगा। तो मतलब अपने भारतीय लहसुन में भी आगे जा कर के अपने को तेज़ी देखने को मिलेगी। तो कुछ समय इंतज़ार कर लीजिए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन है और आपके लिए मेरे हिसाब से बेहतर इन्फॉर्मेशन है, जिससे कि आपको ध्यान रहे कि अपने लहसुन में भी कुछ समय के बाद में, ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे, ऐसा नहीं बोल रहा कि दो चार महीने लग जाएंगे, कुछ ही समय के अंदर जो है अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो ये चाइना की तरफ से एक इन्फॉर्मेशन जानकारी थी जो मैंने सोचा आप तक पहुंचा दूं, जिससे कि आपको लगे, आपको पता भी चले कि आगे जा कर के लहसुन में अपने को तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों, चलिए किसान भाइयों, मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ में। जब तक के लिए जय जवान जय किसान।